में सबसे पहले जो हम लोगों ने टॉपिक पढ़ा है वो है, अगर हार्ट को हम पूरा देखें कि हम लोगों ने क्या क्या अभी तक पढ़ा है, तो सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि आपका जो है circulatory system, circulatory system, circulatory system में आपने पढ़ा होगा पल्मोनरी सर्कुलेशन और सिस्टमिक सर्कुलेशन। उसके बाद हम लोगों ने electrical signal, electrical signal, electrical signal हम लोगों ने पढ़ा था। और उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था cardiac cycle, cardiac cycle, cardiac cycle. और फिर आज जो हम पढ़ेंगे आपका heart beat control, heart beat control. हम लोगों ने काफ़ी बेसिकली इन हार्ट में सर्कुलेटरी सिस्टम जो हमारा चैप्टर है उसमें हमने पढ़ा आ, सारे हमने जो है इलेक्ट्रिकल सिग्नल, मैकेनिकल सिग्नल और सर्कुलेटरी सिस्टम में सबसे पहले हमने बताया था आपको पल्मोनरी सर्कुलेशन और सिस्टमिक सर्कुलेशन, ये हम पढ़ चुके थे, ये हमने बता रखा है कि कैसे सारा सर्कुलेशन पूरी बॉडी में होता है। उसके बाद हमने जो है S A node, A V node से जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल, वो भी मैंने हम लोगों ने देखा कि कैसे जनरेट होता है। उसके बाद जो है cardiac cycle, one systolic plus one diastolic, ये भी हम लोगों ने देखा कि कैसे होता है। तो आज का जो टॉपिक है बेसिकली वो है heart beat control. Actually heart का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि जो ब्लड हमारी बॉडी में जो सर्कुलेट कर रहा है वो ब्लड जो है एक सेट पॉइंट पे होता है, क्योंकि हमें पता है कि BLOOD PRESSURE अगर हाई हो जाता है तो प्रॉब्लम होती है और BLOOD PRESSURE अगर लो हो जाता है तो प्रॉब्लम होती है। ये दोनों चीज़ें जो है ब्लड के सर्कुलेशन से जुड़ा हुआ है, इससे रिलेटेड है। तो आज हम ये देखेंगे कि कैसे BRAIN जो है एक्चुअली जो BLOOD PRESSURE है या ब्लड का जो सर्कुलेशन है हर पॉइंट पे जो कंट्रोल सिस्टम है वो BRAIN का है। BRAIN से जो है ये BLOOD PRESSURE CONTROL किया जाता है, BLOOD PRESSURE point number one. तो आज हम यही देखेंगे क्यों, क्योंकि हम लोगों ने सारी एक्टिविटी पढ़ चुकी है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल, मैकेनिकल एक्टिविटी जो पंप करता है बॉडी के अंदर ब्लड को सर्कुलेट करता है। तो आज बेसिकली हम बात करेंगे कि कैसे BLOOD PRESSURE यानी बॉडी के ब्लड जो सर्कुलेट कर रहा है, अगर BLOOD PRESSURE बढ़ जाता है तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, उसको कैसे कंट्रोल होता है, तो ये न्यूरोजेनिक कंट्रोल है। ये कंट्रोल जो होता है BRAIN से होता है, कंट्रोल BRAIN से कंट्रोल होता है, ये आप जान लीजिए। तो इसलिए BRAIN से कंट्रोल होता है, वो अपने BRAIN जो क्या करता है उसको एक सेट पॉइंट पर रखता है, जिसकी वजह से BLOOD PRESSURE बढ़े नहीं और जिसकी वजह से BLOOD PRESSURE डिक्रीज़ ना करे, कम ना हो। ये BLOOD PRESSURE की ही प्रॉब्लम होती है। BLOOD PRESSURE, क्योंकि आपको पता है BLOOD PRESSURE हाई होने की वजह से हार्ट अटैक हो सकता है, BLOOD PRESSURE लो, लो होने की वजह से हार्ट अटैक हो सकता है। तो उसको BRAIN जो है बड़ी खूबसूरती के साथ उसको मैनेज करता है, उसको सेट करता है। तो आज हम यही बात करेंगे दोस्तों। तो एक्चुअली कोई भी टॉपिक पढ़ने से पहले बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि थोड़ा वार्म अप हो जाइए, क्योंकि हर इंसान को कोई भी जैसे आप एक्सरसाइज करते हैं तो वार्म अप ज़रूरी है आपको एक्टिवेट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। तो तब जाके आपको चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा जब आप एक्टिवेटेड होंगे। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि, और वो पढ़ाई में जो एक्टिवेशन, एक्टिवेटर होता है वो मैं आपको बताऊँ, वो आपको जो है एक फार्मूला है, hundred percent R plus zero percent B, zero percent B. ये दोस्तों ये फार्मूला आपको बता रहा हूँ, पूरी लाइफ में आपको ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। हंड्रेड परसेंट आर का मतलब होता है, आर का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसका मतलब ये है कि कोई भी काम करने से पहले आदमी अगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हंड्रेड परसेंट खुद को ले तो वो बड़ी ज़रूर, वो आपको जो है ना, आपको मुसीबत सोच की तरफ इशारा करती है, पॉजिटिव सोच, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि होता क्या, जब हम कामयाब होते हैं तो सारा क्रेडिट तो खुद लेते हैं, लेकिन जब हम नाकामयाब हो जाते हैं तो हम दूसरे को ऊपर बोल देते हैं कि उसकी वजह से ये हुआ और इसकी वजह से ये हुआ। ऐसा होता नहीं है। इसीलिए आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हंड्रेड परसेंट आपका होना चाहिए, और जो ब्लेम है, बी से ब्लेम, वो ज़ीरो परसेंट होना चाहिए। कि आप अगर सक्सेस होते हैं तो कामयाबी का अगर श्रेय आप खुद लेते हैं हंड्रेड परसेंट, तो ब्लेम आप किसी को मत करिए। क्योंकि अक्सर इंसान जब फेल हो जाता है तो वो तरह तरह की बातें और दूसरों पे जो है ब्लेम गेम खेलने लगता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए ज़िंदगी में आप कोई भी काम करें, और ख़ास तौर से जब पढ़ने लिखने की बात हो, तो आपको बायोग्राफी पढ़नी चाहिए उन लोगों की जो आपको मोटिवेट करे, एक्टिवेट करे। जब आप वो बायोग्राफी आप पढ़ते हो, उसके बाद कोई काम आप करते हो, शुरू करते हो, तो उसमें ज़्यादातर चांसेस होता है कि आप कामयाब हो। दोस्तों, तो आज हम हार्ट बीट कंट्रोल की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले वार्म अप होना ज़रूरी है कि आखिर कामयाबी का सूत्र क्या है, फार्मूला क्या है, कैसे इंसान कामयाब होता है। और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, ये है कहानी है 1963 की। 1963 की ये मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर करती है। 1963 में 1963 में माइकल जॉर्डन थे। Michael Jordan Michael Jordan Michael Jordan basketball के भगवान कहे जाते हैं, गॉड ऑफ द बास्केटबॉल. उन्होंने इतना ज़्यादा मेडल जीता है, उसमें गोल्ड मेडल और भी ढेर सारे मेडल उन्होंने जीता माइकल जॉर्डन ने। और जैसे क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर कहते हैं हमारे यहाँ, उसी तरीके से माइकल जॉर्डन जो है, ये माइकल जॉर्डन इनको बास्केटबॉल का भगवान कहते हैं, गॉड कहते हैं। लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए इंसान जब कामयाब हो जाता है तो उसके पीछे की मेहनत नहीं नज़र आती, आदमी नहीं जान पाता है कि वो कितनी बार फेल होता है, कितनी बार उसके बाद वो धीरे-धीरे आगे बढ़ता है। तो इसीलिए मैं कभी भी कोई भी चीज़ पढ़ता हूँ या बायोग्राफ, तो उसकी बायोग्राफी किसी न किसी इंसान की पढ़ता हूँ, वो बहुत ज़्यादा जो है आदमी को मोटिवेट करता है, बहुत ज़्यादा। तो माइकल जॉर्डन की इसलिए मैं बताना चाह रहा हूँ कि इंसान को हमेशा मुस्बत सोच होनी चाहिए। मुस्बत मतलब पॉजिटिव सोच, न कि मुनफी सोच। मुनफी सोच वाले जो नेगेटिव होते हैं वो ज़िंदगी में फ़ेल हो जाते हैं ज़्यादातर। तो माइकल जॉर्डन की मैं अगर बात करूं तो ये लोग चार भाई थे, सबसे छोटे ये थे माइकल जॉर्डन। इनके फादर ने एक बार इनको बुलाया और उसके बाद उन्होंने एक शर्ट दिखाया, बोला कि बेटा, ये सबसे छोटे थे, इनकी एज भी तकरीबन 12-13 साल की होगी अराउंड। एक शर्ट उन्होंने उनको फादर ने दिखाया और बोला कि बेटा ये शर्ट कितने की है? तो उनके बेटे ने बोला कि एक डॉलर की है। बोला कि बेटा जाओ इसको दो डॉलर में सेल करके आओ, बेच के आओ दो डॉलर में। अब ये दो डॉलर में बेच के आओ, अब वो ये सोचने लगे कि इसको दो डॉलर में कैसे बेचा जाए।
उनके दिमाग में ये नहीं आया कि ये हम ये कर नहीं सकते हैं। यही तो सबसे बड़ी बात है। अब वो उसको दो डॉलर में बेचना है तो उसके लिए वो रास्ता निकालने लगे। उन्होंने उस शर्ट को प्रेस किया, धोया, पहले वॉश किया, फिर आयरन किया। आयरन करके उसको अच्छे से तैयार किया उस शर्ट को। उसके बाद वो दिन भर जो है उसको उसको बेचने के चक्कर में वो निकल गया। काफ़ी मेहनत किया लेकिन वो शर्ट नहीं बिक रही थी। फाइनली जो है वो रेलवे स्टेशन पे गए और एक आदमी को उन्होंने दो डॉलर में शर्ट सेंड कर दिया। पूरा दिन वो मेहनत करते रहे और शाम में जाके उन्होंने उसको बेच दिया दो डॉलर में। फिर ला के वो दो डॉलर जो है अपने फादर के हाथ में दे दिया। उसके फादर काफ़ी खुश हुए। फिर एक हफ्ते बाद जो है फिर एक शर्ट ले आए। बोले कि बेटा ये शर्ट कितने की है? उन्होंने बोला कि एक डॉलर की है। बोले बेटा जाओ इसको ट्वेंटी डॉलर में बेच के आओ। अब ये फिर जो है निकल गए। अब ये सोचे कि अब इसको ट्वेंटी डॉलर में कैसे बेचा जाए, वरना हमारे और आप जैसा आदमी हो तो सबसे पहले तो ये सोचे कि यार इनका दिमाग ख़राब हो गया, पता नहीं कैसी कैसी बातें कर रहे हैं। लेकिन Michael Jordan, god of the basketball जिन्हें कहा जाता है, वो उस शर्ट को ले गए। उसके बाद उन्होंने काफ़ी सोचा। फिर उन्होंने क्या किया, एक स्टिकर उनको अपने दोस्त से बारो किया, एक स्टिकर मिला उनको। वो स्टिकर मिक्की माउस का था। वो मिक्की माउस का स्टिकर उस शर्ट पे चिपका दिया। अब देखिए क्या इंटरेस्टिंग चीज़ है, चिपका दिया वो मिक्की माउस जो है शर्ट पे। उसके बाद वो शर्ट जो है ले जाके एक स्कूल के पास खड़े हो गए। फिर उसको जो है उन्होंने बेचने की कोशिश की, सेल किया। वहाँ पे एक बच्चे ने, मतलब स्कूल था काफ़ी, मतलब रिच आदमी जो थे वहाँ, जो अमीर आदमी थे, रईस आदमी जिसको एरिस्टोक्रेट बोलते हैं, वो उनके बच्चे वहाँ पढ़ते थे। तो वो पैसे वाले लोग थे, तो उन्होंने वो शर्ट जो है अपने बच्चे के लिए ट्वेंटी डॉलर में ख़रीद लिया और पाँच डॉलर टिप भी दिया और वो जाके फिर उसको फादर को दिया। उसके फादर बहुत खुश हुआ। फिर कहानी यही नहीं रुकी। फिर एक हफ्ते बाद उन्होंने एक शर्ट दिया, बोला बेटा ये कितने की है? बोले एक डॉलर की। बोले जाओ इसको टू हंड्रेड डॉलर में सेंड कर, सेल करके आओ, बेच के आओ। फिर वो चले गए और फिर वो सोचते रहे यार इसको कैसे हम लोग जो है इसको बेचते हैं। फिर अचानक उन्होंने पेपर में देखा कि एक जो है हॉलीवुड की सुपरहिट एक्ट्रेस मशहूर थी उस वक्त, वो एक्ट्रेस उनके जो है शहर में आई हुई थी। अब वो किसी तरीके से उस एक्ट्रेस के पास पहुंच जाते हैं और उसका उस शर्ट पे ऑटोग्राफ ले लेते हैं। सोचिए, उस शर्ट पे ऑटोग्राफ ले लेते हैं। फिर उस शर्ट को जो है ऑटोग्राफ लेने के बाद वो वापस आते हैं, एक स्टॉल लगाते हैं और फिर उस शर्ट की जो बोली लगती है वो दो सौ डॉलर से चलते चलते दो हज़ार डॉलर तक पहुंचती है। और फिर वो दो हज़ार डॉलर जो है वो ले आके अपने फादर के हाथ में देते हैं। तो उसके फादर कहते हैं, बेटा तुम ज़िंदगी में बहुत आगे जाओगे, और वो ज़िंदगी में बहुत आगे, माइकल जॉर्डन नाम याद रखिएगा। तो जो गोल्ड मेडल वगैरह जीते उन्होंने। तो दोस्त कहने का मतलब ये है कि हमेशा मुसीबत सोच होनी चाहिए, पॉजिटिव सोच होनी चाहिए, तो इंसान जो है उसको कर लेता है। कभी ये नहीं सोचे कि वो कर नहीं सकता है। ये इसलिए मैं बता रहा था क्योंकि एक्टिवेट होना जो है बहुत ज़रूरी है। अब ये डायग्राम में आपको लग रहा होगा कि इस तरह से चीज़ें जो बनी हुई हैं, लेकिन है इसको ईजी, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो चलिए हम लोग अपना आते हैं, माइकल जॉर्डन की बात तो हो गई। अब जो है हम लोग आते हैं आपका हार्ट बीट कंट्रोल में। तो, तो हार्ट बीट कंट्रोल, जैसा कि मैं बताया, हार्ट बीट कंट्रोल मैंने बता रखा है कि हार्ट के जो है आपको मालूम है S A node, A V node and bundle of His. ये हार्ट का वो पेसमेकर जो हम कहते हैं S A node, A V node, bundle of His, ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजता है और उसके बाद मैकेनिकल इवेंट पे ट्रांसफ़र होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो पूरी बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेट होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये आपको मैं बताऊं, एस ए नोड बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको हम पेसमेकर कहते हैं, जो हार्ट बीट रिदम को मॉड्यूलेट करता है, कंट्रोल करता है। एस ए नोड से ही फायरिंग होती है और वो एस ए नोड के ज़रिए ही जो है हार्ट की पंपिंग होती है। तो जब हम पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम हमें पता है क्या होता है, ये सर्कुलेटरी सिस्टम दोस्तों जो है ये सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है। हमें पता है कि वेंट्रिकल से, वेंट्रिकल से जो है अरोटा, अरोटा जाता है और फिर अरोटा में जो ऊपर की तरफ जो कैरोटिड है, कैरोटिड पॉइंट, एक्चुअली क्या होता है कि ब्लड में आपके चार चैम्बर होते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम में। सर्कुलेटरी सिस्टम में चार चैम्बर होते ही हैं, आपको पता ही है, right atrium, left atrium, right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से आपको मालूम है कि अरोटा, अरोटा जो है पल अरोटिक आर्टरी जाती है। अरोटिक आर्टरी बॉडी को सप्लाई करती है और बॉडी के ऊपर वाले हिस्से में भी ये सप्लाई करती है, जिसको बोलते हैं कैरोटिड। क्या बोलते हैं? कैरोटिड, कैरोटिड। तो ये है आपका एरोटिक आर्च और ये क्या है आपका कैरोटिड, और ये जो है आपको BRAIN की तरफ जाती है। कैरोटिड साइनस से ब्लड जो है ऊपर की तरफ जाता है। ओके, तो यही हमने जो है यहाँ पे बताया है कि ये आपका right atrium, left atrium, left ventricle, right ventricle, और ये जो है S A node, A V node, bundle of His, Purkinje fibre. ये सिस्टम मैं बता रखा हूँ। ब्लड यहाँ से ट्रेवल करता है, इजेक्ट होता है, और यहाँ से ब्लड जो है पास होता है, ब्लड पंप होता है। तो ब्लड देखिए ऊपर की तरफ जा रहा है, और ये जो ब्लड जाता है किधर जाता है, कैरोटिड साइनस से होते हुए अपर लिम्ब पे, BRAIN हुआ या हैंड हुआ, ट्रंक पार्ट, ऊपर वाले पार्ट में जाता है। तो ये आपका BLOOD PRESSURE जो है कैरोटिड साइनस यहाँ से होते हुए जाता है। ये आपको राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम में पल्मोनरी सर्कुलेशन लंग्स से होते हुए जाता है, मैं बता रखा हूँ। अब पॉइंट नंबर ये कि हार्ट बीट कंट्रोल। दोस्तों सपोज करिए यहाँ पे BLOOD PRESSURE बढ़ता है। अब सपोज करिए BLOOD PRESSURE ज़्यादा है, BLOOD PRESSURE ज़्यादा जो है, BLOOD PRESSURE, अगर BLOOD PRESSURE हाई है दोस्त, इसका मतलब कार्डियक आउटपुट, कार्डियक आउटपुट जो आपका ये ब्लड जो जा रहा है सिस्टम में वो हाई है, और आपका जो है जिसकी वजह से हार्ट रेट भी हाई हो जाएगा, और, और यहाँ पे जो आपका कॉन्ट्रैक्शन है मैकेनिज्म वो ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, इसलिए BLOOD PRESSURE आपका हाई जा रहा है, BLOOD PRESSURE आपका हाई जा रहा है। तो होता क्या है कि आपका जैसे ही जो है BLOOD PRESSURE यहाँ पे कैरोटिड साइनस में हाई होता है, देखिए मैंने लिखा हुआ है BARORECEPTOR और mechanical receptor in carotid sinus. ये कैरोटिड साइनस है जो ब्लड आपको ऊपर की तरफ जाता है BRAIN की तरफ। Carotid sinus, common carotid, internal external carotid, internal carotid. तो ये जो बैरो, तो ये जो कैरोटिड वाला पार्ट है जो ब्लड ऊपर जाता है, यहाँ पर रिसेप्टर होते हैं जिसको बोलते हैं BARORECEPTOR और मैकेनिकल रिसेप्टर इन कैरोटिड साइनस। और, और एक रिसेप्टर होता है जो आपका एरोटा पे होता है, जब एरोटा से ब्लड जाता है तो BARORECEPTOR कहते हैं, और आर्च ऑफ एरोटा, ये देखिए ये जो नर्व एंडिंग है इसी को BARORECEPTOR कहते हैं, नर्व एंडिंग है। तो अगर अब देखिए मैं इसको अलग बनाता हूँ, आप अलग बनाता हूँ, तो ये होता क्या है कि सपोज करिए कि आपका जो ब्लड जो है, देखिए BLOOD PRESSURE हाई है, BLOOD PRESSURE हाई है, ठीक है, BLOOD PRESSURE आपका ये हाई है, ये कैरोटिड साइनस वाला पार्ट है, इसमें नर्व एंडिंग गई हुई है, नर्व एंडिंग ये एक हम बता रहे हैं नर्व एंडिंग, तो होता क्या दोस्तों, जब ये BLOOD PRESSURE, जब BLOOD PRESSURE ये हाई होता है, BLOOD PRESSURE क्या होता है, ज़्यादा होगा, तो यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका ये नर्व है, इसी को BARORECEPTOR बोलते हैं, नर्व एंडिंग। यहाँ पे सोडियम चैनल होता है, सोडियम चैनल, सोडियम चैनल होता है, सोडियम चैनल, ठीक है। तो ये जब, ये जब BLOOD PRESSURE हाई होता है, BLOOD PRESSURE, जब दोस्तों ये BLOOD PRESSURE हाई होता है तो ये सोडियम, ये जो एरिया नर्व एंडिंग का वो स्ट्रेच हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। अब जो है ये, ये सोडियम चैनल है और मैंने बता रखा है कि एक्शन पोटेंशियल क्या होता है। एक्शन पोटेंशियल हमने बात कर, बता रखा हूँ कि एक्शन पोटेंशियल में क्या होता है दोस्तों। एक्शन पोटेंशियल आपको याद होगा अगर, तो आप जानते हैं कि ये क्या है आपका रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल और थ्रेशोल्ड पोटेंशियल। तो ये सोडियम चैनल जब हाई होता है तो इसके अंदर जो है, इसके अंदर एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स, इसके अंदर सोडियम जो है, अब ये नर्व एंडिंग में सोडियम जो है अंदर जाएगा, इस नर्व एंडिंग में सोडियम अंदर जाएगा। दोस्तों जब सोडियम अंदर जाता है तो इसकी जो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बढ़ जाती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये आपका एक्शन पोटेंशियल थ्रेशोल्ड पे पहुंचता है और फिर आपका डीपोलराइजेशन होता है और फिर आपका रिपोलराइजेशन, ये कंडीशन होती है जब पॉजिटिव कैटायन अंदर जाता है तो, सोडियम अंदर जाता है तो, क्योंकि ये माइनस सेवेंटी है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और फिर जब पॉजिटिव अंदर जाएगा तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी होती है, तो माइनस सपोज करिए फिफ्टी मिली वोल्ट, तो ये हो गया थ्रेशोल्ड पोटेंशियल। फिर उसके बाद जो है सोडियम चैनल खुल जाता है और फिर ये डीपोलराइजेशन और एक्शन पोटेंशियल हो जाता है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ एक्शन पोटेंशियल क्या होता है। तो अब होता क्या दोस्तों, यहाँ बताने का मतलब क्या था कि जब BLOOD PRESSURE हाई होता है, यहाँ पे हाई हुआ यहाँ पे, तो ये नर्व एंडिंग एक्टिवेट हो जाता है, स्ट्रेच हो जाता है, जिसकी वजह से सोडियम चैनल अंदर जाता है। और ये जब नर्व एंडिंग के अंदर अंदर जाता है, अब यहाँ से एक्शन पोटेंशियल होगा तभी तो BRAIN को पता चलेगा एक्शन पोटेंशियल। तो दोस्तों इसीलिए बोलते हैं यहाँ से सेंसरी न्यूरॉन और मोटर न्यूरॉन। सेंसरी न्यूरॉन क्या होता है, बॉडी का अलग पार्ट से मैसेज जो है BRAIN में ले जाता है, ले जाता है, ठीक है। अब यहाँ से जो कैरोटिड साइनस है, ये वाला जो एरिया है, ये नर्व एंडिंग है, यहाँ से स्ट्रेच होगा तो यहाँ पे डीपोलराइजेशन होगा, तो ये सेंसरी न्यूरॉन होती है जो नाइन्थ ग्लोसोफेरेंजियल नर्व है जो कैरोटिड साइनस से, और टेंथ वेगस नर्व जो होती है वो आपका एरोटिक आर्च, ये अरोटा है, यहाँ से सेंसरी न्यूरॉन कहिए, नर्व कहिए, या एफरेंट बोलिए, एफरेंट बोलिए, एफरेंट जो ले जाती है, क्या ले जाती है, जो मैसेज ले जाती है सेंसरी न्यूरॉन। तो जब BLOOD PRESSURE हाई होता है तो ये दो ऐसे एरिया हैं दोस्त जो BRAIN के MEDULLA OBLANGATA, मेडुला वाले पार्ट में, आपको पता है कि BRAIN में जो है, BRAIN में, BRAIN में पॉन्स और ये मेडुला, तो इसका जो रिलेशन है, ये मेडुला मैंने बड़ा बना दिया, ये मेडुला में जो है ये मैसेज जो है सेंसरी न्यूरॉन के ज़रिए, जिसको नाइन्थ ग्लोसोफेरेंजियल नर्व और टेंथ वेगस नर्व लेके जाती है मेडुला वाले पार्ट में, BRAIN के मेडुला वाले पार्ट में। हमें पता है कि कोई भी चीज़ कंट्रोल पूरी बॉडी का BRAIN के अलग-अलग हिस्से में होता है, लेकिन BLOOD PRESSURE जो है उसको कंट्रोल या उसको सेट पॉइंट जो है वो कहाँ से होता है? वो होता है आपका मेडुला वाले पार्ट में, BRAIN, BRAIN स्टेम में पॉन्स होता है और MEDULLA OBLANGATA होता है। तो MEDULLA OBLANGATA जो है वो उस पॉइंट, उसके अंदर कंट्रोल सिस्टम होता है। अब हम देखते हैं कैसे होता है, अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। BLOOD PRESSURE हाई हुआ, सेंसरी न्यूरॉन जो ग्लोसोफेरेंजियल नाइन्थ, वेगस नर्व टेंथ, वो लेके गया BRAIN में। BRAIN में एक, एक सेंटर होता है, एक पॉइंट होता है, उसको हम बोलते हैं, ये जो सेंटर है ये आप देखेंगे न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरस। कहने का मतलब ये है कि इसका देखिए ये आपका मेडुला है, यहाँ पे न्यूरॉन्स है और ये न्यूरॉन्स कहलाता है nucleus of tractus solitarius, nucleus of tractus solitarius. तो ये देखिए ये यहाँ से ये वाले पॉइंट पे जाता है, ठीक है। न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटोरस वो एक्टिवेट होता है, वो स्टिमुलेट होता है, ओके। अब दोस्तों ये जो न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरस है, ये जो आपका जो एक्टिवेट हुआ दोस्तों, उसके पास जो है ना एक और सेंटर है जिसको हम बोलते हैं cardiac inhibitory centre, cardiac inhibitory. अब दोस्तों देखिए इनहिबिटरी का मतलब इनहिबिट करना, किसको? एसए नोड। क्योंकि BLOOD PRESSURE हाई है तो इसका मतलब कि एसए नोड से जो है फायरिंग ज़्यादा हो रहा है, एक्शन पोटेंशियल ज़्यादा हो रहा है, एवी नोड से ज़्यादा पास हो रहा है, नॉर्मल नहीं है, और उसके बाद बंडल हिस में पास हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा हो रहा है, तो आर्टरी में सप्लाई जो है कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए BLOOD PRESSURE जो है बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि एसए नोड ही तो सेट करता है। तो जो मेडुला वाले पार्ट में कार्डियक इनहिबिटरी, कार्डियक मतलब हार्ट को इनहिबिट करने वाली चीज़ जो पैरासिम्पैथेटिक नर्व होती है, वेगस नर्व, वो एक्टिवेट होती है। एक्टिवेट यानी कि न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सोलिटेरस जब एक्टिवेट हुआ तो वो एक्टिवेट किया कार्डियक इनहिबिटरी को। कार्डियक, अब ये क्या है, न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सोलिटोरस, इसने एक्टिवेट किया कार्डियक इनहिबिटरी वाले पार्ट में जो इसमें है। ये इनहिबिट करेगा इसको कैसे, यहाँ पे एसिटाइल कोलिन रिलीज होता है और एसिटाइल कोलिन जो है वो जी इनहिबिटरी प्रोटीन है, वो एसए नोड को रोक देता है, उसके फायरिंग को कम कर देता है। कार्डियक मतलब हार्ट, इनहिबिटरी मतलब रोकना, इनहिबिट करना, स्लो करना। तो ये एक्टिवेट होगा तो यहाँ पे जो आपका एक्शन पोटेंशियल या जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट हो रहा है तेज़ी से, वो यहाँ पे थोड़ा सा धीरे हो जाएगा। यहाँ समझने की ज़रूरत है दोस्त। तो ये कार्डियक इनहिबिटरी जो है ऐसे काम करता है। दूसरा सेंटर वहाँ बना हुआ कार्डियक एक्सेलरेटर। तो एक्सेलरेटर का मतलब क्या है दोस्त, ये ब्रेक है। कार्डियक इनहिबिटरी क्या है, ये ब्रेक है। ब्रेक, ब्रेक मान लीजिए इसको। गाड़ी में क्या होता है, ब्रेक होता है ना, तो ब्रेक को एक्टिवेट करेगा, ब्रेक लगाएगा। तो जब ब्रेक कैसे लगेगा, वो जब ब्रेक यहाँ पे ब्रेक वाला जब सिस्टम एक्टिवेट होगा तो एसिटाइलकोलिन रिलीज होगा जो कि इसको इनहिबिट कर देगा, इस पे ब्रेक लगा देगा। तो ये एक्टिवेट होना चाहिए, ब्रेक वाला एक्टिवेट होना चाहिए। और दोस्तों माइनस इसलिए मैंने किया कि जो एक्सेलरेटर है स्पीड बढ़ाता है उसको जो है रोक इनहिबिट करना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, रुकना चाहिए, ये रुकना चाहिए। तो, तो नॉर्मल क्या होता है, नॉर्मल मैं बता रहा हूँ, अब ये छोड़ दीजिए। जो अगर तो ये नॉर्मल क्या होता है कि एक्सेलरेटर जब ऑन होता है, एक्सेलरेटर ऑन होता है तो इसकी स्पीड बढ़ेगी। तो जब दोस्तों एक्सेलरेटर ऑन होता है तो ये डाउनवर्ड जो है नर्व फाइबर है, आपको पता है स्पाइनल कॉर्ड में ये जो लेटरल पार्ट है स्पाइनल कॉर्ड का, वहाँ पे प्री सिंथेटिक नर्व फाइबर, फिर पोस्ट सिंपैथेटिक नर्व फाइबर यहाँ से जाते हैं, और उसके बाद ये गैंग्लियन है, और फिर यहाँ से आपको गैंग्लियन से ये पास होते हुए मोटर न्यूरॉन, सेंसरी न्यूरॉन लेके आता है और मोटर न्यूरॉन लेके जाता है। तो जिसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं सिंपैथेटिक ट्रंक गैंग्लियन। यहाँ से फायरिंग होती है तो ऐसे नोड एक्टिवेट होता है तो ब्लड पंप होता है नॉर्मल। अब इस पाथ को ये रोक देता है, इस पाथ को क्या कर देता है दोस्त, रोक देता है, इनहिबिट कर देता है। तो जब ये पार्ट को रोक देगा तो यहाँ पे जो फायरिंग है, यहाँ पे जो एक्टिवेशन है, इस नर्व सिंपैथेटिक नर्व सिस्टम, ये क्या है दोस्त, पैरासिम्पैथेटिक, और ये क्या है, सिंपैथेटिक नर्व सिस्टम, सिंपैथेटिक। तो यहाँ पे ये रुक जाता है। तो ये तो होता क्या है कि भाई ब्रेक वाले को एक्टिवेट करो ताकि यहाँ पे कंट्रोल हो जाए, एक्सेलेरेटर जो बढ़ाता है इसको, इसको भी रोक दो यहाँ पे, तो ब्रेक वाले को तो एक्टिवेट करेगा, नेगेटिव का मतलब जो एक्सेलरेटर पॉइंट है उसको इनहिबिट कर देगा, उसको इनहिबिट कर देगा। तो ये दोस्तों जो पार्ट है ना आपका, ये sympathetic nervous system, sympathetic nervous system, ये आपका रुक जाता है। एक्चुअली क्या है कि पूरा का पूरा जो कंट्रोल है BRAIN का वो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम से है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम जो है वो आपका क्या है, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम पता ही है, पैरासिम्पैथेटिक और sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system stress में जनरेट होता है, स्ट्रेस में एक्टिवेट होता है। एक्टिवेट कैसे होता है? अगर आपको कोई डर लगे, आपको घबराहट हो, या सपोज करिए कि कोई आपके सामने सपोज करिए टाइगर आ जाता है, तो आपको अब वहाँ से भागेंगे, फाइट फ्लाइट एंड फ्लाइट जो हम बोलते हैं, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बढ़ जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, तो ऑटोनोमिक कंट्रोल सिस्टम होता है। तो ब्लड तो BLOOD PRESSURE हाई होता है तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बढ़ जाएगा स्ट्रेस कंडीशन में, तो BLOOD PRESSURE बढ़ जाता है। अब इसको रोकने के लिए यहाँ पे एक मेडुला पार्ट वाले में कार्डियक एक्सेलरेटर जो बढ़ाता है उसको इनहिबिट कर देता है, तो BLOOD PRESSURE आपका डाउन रेगुलेट हो जाता है, BLOOD PRESSURE आपका थोड़ा सा कम हो जाता है। ठीक है, ये ये हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ दोस्त, तो दो चीज़ें हैं, BLOOD PRESSURE बढ़ा, BLOOD PRESSURE बढ़ा, सिस्टम कार्डियक इनहिबिटरी ब्रेक वाला यहाँ ब्रेक लगा, एसिटाइलकोलिन जो है इनहिबिट कर दिया इसको, ये एक्सेलेटर वाले को इनहिबिट कर दिया। कौन कर रहा है? देखिए मेन कौन आदमी है, nucleus of tractus solitarius, sensory neuron इसको आया, इसने इस पे ब्रेक लगाया, इसने इस पे ब्रेक लगाया, दो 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 पॉइंट। तीसरा पॉइंट दोस्त कहाँ पे ब्रेक लगाना है, ये जो ब्लड सर्कुलेट कर रहा है आर्टेरियल सिस्टम में और वीनस सिस्टम में, आर्टेरियल और वीनस सिस्टम में ब्लड सर्कुलेट कर रहा है। वेजोमोटर सेंटर होता है यहाँ पे एक वेजोमोटर सेंटर, वेजोमोटर सेंटर भी जो है स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए, ये आपको पता है कि स्मूथ मसल सेल्स जो होती हैं, आपको ये मालूम है कि smooth muscle cells, smooth muscle cells, यहाँ पे जो स्मूथ मसल सेल्स होती हैं वो ब्लड वेसल को कॉन्ट्रैक्ट करती हैं या रिलैक्स करती हैं। कॉन्ट्रैक्ट जब करेंगी तो वैसो कॉन्ट्रैक्टर, वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर, तो ब्लड तेजी से जाएगा ऊपर की तरफ, और रिलैक्स करेंगी वैसो डायलेशन, तो ब्लड धीरे धीरे मूव करेगा। अब ये जो वेजोमोटर सेंटर है जो यहाँ पे BLOOD PRESSURE को कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, ब्लड को पास कर रही है, इसको भी रोक देगा, इनहिबिट कर देगा, इनहिबिट कर देगा। तो यहाँ पे भी ब्रेक सिस्टम लग जाएगा, यहाँ पे भी ब्रेक सिस्टम लग जाएगा। और ये ब्रेक सिस्टम यानी दो ब्रेक सिस्टम है दोस्त, एक कार्डियक इनहिबिटरी, यहाँ पे ब्रेक लगाना है तो इसको इनहिबिटरी है तो इसको स्टिमुलेट करेगा ना कि ये इनहिबिट कर दे, रोक दे, ब्रेक लगा दे। और वेजोमोटर सेंटर और कार्डियक एक्सेलेरेटर दो ऐसे हैं जो BLOOD PRESSURE को बढ़ाते हैं, BLOOD PRESSURE को बढ़ाते हैं, उन पे जो है यहाँ पे आके रोक दे, यहाँ पे ब्रेक लगा दे। तो ये होता है। तो न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटोरस आपका एस ए नोड पे कार्डियक इनहिबिटरी, कार्डियक एक्सेलेरेटर पे काम करता है, उसको इनहिबिट करता है। और वेजोमोटर सेंटर जो है, जो ब्लड सर्कुलेशन है, इस पे कंट्रोल करता है, इस पे रोकता है। तो, तो इसका मतलब ये हुआ कि देखिए बड़ा आसान है, मैं आपको बताऊं, BLOOD PRESSURE का इंक्रीज होना, BLOOD PRESSURE का इंक्रीज होना, ये मेडुला वाले पार्ट में, मेडुला, मेडुला वाले पार्ट में, मेडुला वाले पार्ट में तीन ऐसे सेंटर हैं। मेडुला में आपको पता ही है nucleus of, nucleus of tractus solitarius जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, कार्डियक इनहिबिटरी जो ब्रेक लगाता है, कार्डियक एक्सेलेरेटर जो, जो सर्कुलेशन को बढ़ाता है, और, और वेजोमोटर, वेजोमोट, वेजोमोटर सेंटर, वेजोमोटर सेंटर, ये तीन ऐसे एरिया है। कार्डियक इनहिबिटरी जो ब्लड को कंट्रोल करेगा, रोकेगा, तो उसको एक्टिवेट करोगे तभी तो इनहिबिट होगा। और ये आपका एक सेंटर है जिसको हम बोलते हैं कार्डियक एक्सेलरेटर जो बढ़ाएगा, इसको ब्रेक लगा दे, और वेजोमोटर भी बढ़ाएगा ब्लड सर्कुलेशन, तो इसको ब्रेक लगा दे। तो प्रॉब्लम जब होती है BLOOD PRESSURE की, तो ये देखिए आपका ये सिस्टम काम करता है। सेंसरी तो लेके जाता है BRAIN के पास, और आपका मोटर सिस्टम जो है वो जाके यहाँ पे कंट्रोल करता है, ताकि सेट पॉइंट एक जो है आपको बना रहे। तो ये आपका जो है इम्पोर्टेंट पार्ट है। उसके बाद दोस्तों एक पॉइंट आपको एड्रिनल मेडुला से एपिनेफ्रिन निकलता है। एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन जो है ये आपका एपिनेफ्रिन जो है एड्रिनल मेडुला से एपिनेफ्रिन निकलता है। एपिनेफ्रिन जो है ब्लड सर्कुलेशन में जाता है, और एपिनेफ्रिन क्या करता है, एपिनेफ्रिन जो है BLOOD PRESSURE को बढ़ाता है, ठीक है, BLOOD PRESSURE को बढ़ाता है। एपिनेफ्रिन आपका, अ, ये सर्कुलेशन में जो ब्लड है उसको इंक्रीज करता है, कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बढ़ेगा, और जब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है ऐसे नोड पे भी काम करता है तो फायरिंग इलेक्ट्रिकल इंपल्स ज़्यादा जनरेट करता है, तो ये हर पॉइंट पे काम करता है एपिनेफ्रिन। तो एपिनेफ्रिन का लेवल जब ज़्यादा होता है तो बीपी हाई होता है, BLOOD PRESSURE ज़्यादा होता है, ठीक है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो उस पर भी जो है ये आपका एपिनेफ्रिन जो वोजोमोटर सेंटर है, तो ये जो आपका गैंग्लियन से आपका एड्रिनल मेडुला पे भी जाता है, जहाँ से एपिनेफ्रिन रिलीज होता है, तो जब यहाँ ब्रेक लगेगा तो एपिनेफ्रिन का लेवल भी कम हो जाएगा, एपिन, एपिनेफ्रिन का लेवल भी जो है वो कम हो जाता है। तो ये आपको बताऊँ जो पूरी की पूरी जो स्टोरी है, मैं आपको बताऊँ पूरी की स्टोरी आपको। और उसके बाद जो है एक पॉइंट और मैं आपको बताऊँ, किडनी, किडनी जो है रेनिन सिक्रीट करता है, किडनी रेनिन। तो ये जो होता है ये वेजोमोटर सेंटर, यहाँ से, यहाँ से सिंपैथेटिक फायरिंग होती है, रेनिन जो सिक्रीट होता है वो भी बढ़ाता है, तो रेनिन का लेवल भी जो है अगर ये सेंटर ब्रेक लग जाता है तो रेनिन भी जो है वो भी डिक्रीज कर जाता है। तो एक्चुअली होता क्या है आपको बताऊँ, हार्मोनल कंट्रोल, हार्मोनल Control, hormonal control, hormonal control में जो है आपका किडनी से हार्मोन निकलता है, रेनिन, रेनिन, रेनिन निकलता है, ये BLOOD PRESSURE को बढ़ाता है, ठीक है। और आपका एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन जो है एड्रिनल मेडुला से, एड्रिनल, एड्रिनल मेडुला से, एड्रिनल मेडुला से एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन ये BLOOD PRESSURE को बढ़ाता है, ये BLOOD PRESSURE को बढ़ाता है। तो अब इस पे इसीलिए तो अब कहाँ से बढ़ाता है, वेजोमोटर सेंटर जो मेडुला वाले पार्ट में है, तो इसको अगर आप इनहिबिट कर दोगे तो एपिनेफ्रिन कम हो जाएगा, रेनिन कम हो जाएगा, तो BLOOD PRESSURE कम हो जाएगा, BLOOD PRESSURE कम हो जाएगा। तो ये होता है वेजोमोटर सेंटर से। तो ये हार्मोनल कंट्रोल हो गया। उसके बाद जो है आपका ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम से जो फायरिंग होती है, ऑटोनोमिक जो नर्वस सिस्टम, ये कौन कौन सा है, पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये हमको पता है। अब पैरासिम्पैथेटिक जो होता है वो एसिटाइल कोलिन, एसिटाइल कोलिन वो इनहिबिट कर देता है। तो यहाँ पे एसिटाइल कोलिन रिलीज होता है तो वो कंट्रोल करता है, रोकता है, BLOOD PRESSURE को हाई नहीं करने देता है। लेकिन पैरासिम्पैथेटिक से क्या होता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से एपिनेफ्रिन रिलीज होता है। हमने बताया ना, ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन सिक्रेट होता है, तो ये क्या करता है, BLOOD PRESSURE बढ़ाता है, हार्ट रेट बढ़ाता है, कार्डियक आउटपुट जो है वो बढ़ाता है। तो दोस्तों दो पॉइंट पे रेगुलेट हो रहा है। आपको पता है कि autonomic nervous system, parasympathetic, sympathetic, para acetylcholine inhibit करेगा, डिक्रीज करेगा, एपिनेफ्रिन से बढ़ता है हार्ट रेट, कार्डियक आउटपुट। तो इसीलिए ये सेंटर है, यहाँ एसिटाइलकोलिन को रिलीज करना है। जब एसिटाइलकोलिन रिलीज कब होगा, जब इनहिबिट होगा, इनहिबिटर वाले को एक्टिवेट करोगे, ये, ये ब्रेक सिस्टम है जो एसिटाइलकोलिन को वो रिलीज करता है। जब एसिटाइलकोलिन रिलीज होता है तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कम काम करेगा, तो उसको एक्टिवेट करना है। लेकिन जो एक्सेलरेटर वाला है उस पर ब्रेक लगाना है एपिनेफ्रिन, ताकि जो है एपिनेफ्रिन बढ़ेगा तो हार्ट रेट बढ़ेगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा, ठीक है। तो ये है आपका हार्मोनल लेवल पे आपने देखा, हार्मोनल लेवल पे एपिनेफ्रिन और किडनी से रेनिन जो कि और ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम से आपका इस तरह काम करता है। ये एफरेंट है, एफरेंट सिस्टम, सेंसरी सिस्टम, और ये क्या है, मोटर सिस्टम, ईफरेंट सिस्टम। क्या है, ईफरेंट सिस्टम है दोस्त। तो ये चीज़ है, ये आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी था। बहुत आसान है यार, देखिए इसको समझना जो है बहुत आसान है। BLOOD PRESSURE मेरा बढ़ गया, BLOOD PRESSURE बढ़ा, जैसे BLOOD PRESSURE बढ़ा इस वाले पॉइंट पे, कैरोटिड वाले साइनस, कैरोटिड वाले पॉइंट पे जैसे बढ़ा तो नर्व एंडिंग जो है उसका एक्टिवेट हुआ सोडियम चैनल के जरिए। वो सेंसरी न्यूरॉन जो है ना BRAIN के मेडुला वाले पार्ट पे ले जाता है। मेडुला में ऐसे सेंटर बने हुए हैं, ऐसे न्यूरॉन हैं ग्रुप के, जिसका नाम है कार्डियक इनहिबिटरी पैरासिम्पैथेटिक, जो एसिटाइलकोलिन रिलीज करेगा तो उसका जो BLOOD PRESSURE को डाउन करेगा, ठीक है। और जो BLOOD PRESSURE को जो area cardiac accelerator, vasomotor centre, ये सब बढ़ाते हैं, ये सब बढ़ाते हैं, वहाँ पे ब्रेक लगा देगा। जो BLOOD PRESSURE बढ़ाते हैं वो ब्रेक लगा देगा, और जो BLOOD PRESSURE डिक्रीज कर सकते हैं उसको एक्टिवेट कर देगा। यही तो कहानी है पूरी, यही कहानी है। और आपको पता है कि ब्लड का सर्कुलेशन कैसे होता है। ऐसे नोड से फायरिंग होती है तो एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है, एवी नोड से फायरिंग होती है तो आपका, अ, बंडल ऑफ हिस से जाता है परकिंजे सिस्टम, फिर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड सर्कुलेशन पास होता है आपका। यहाँ से आपका सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है, यहाँ से पल्मोनरी सर्कुलेशन है। बहुत ही आसान है भाई। अब दोस्तों ऐसे नोड, अब, अब दूसरा क्या हुआ, सपोज करिए BLOOD PRESSURE डिक्रीज किया, सपोज करिए BLOOD PRESSURE डिक्रीज किया, ये, ये भी एक बड़ा अच्छा है। सपोज करिए BLOOD PRESSURE जो है आपका डिक्रीज किया, BLOOD PRESSURE डिक्रीज किया, तो दोस्तों BLOOD PRESSURE डिक्रीज करेगा तो अब हमको BLOOD PRESSURE हाई चाहिए, हमको ज़्यादा चाहिए। तो जब डिक्रीज करेगा तो इसे जो सेंसरी न्यूरॉन है वो काम कम करेगा, क्योंकि नर्व एंडिंग जो है वो स्ट्रेच नहीं करेगा, स्ट्रेच नहीं करेगा तो सोडियम चैनल खुलेगा नहीं, तो मैसेज जो है बहुत कम जाएगा, तो ये कम एक्टिवेट होगा। जब दोस्तों ये कम एक्टिवेट होगा तो ये कार्डियक इनहिबिटरी जो है वो रुका रहेगा, एसिटाइलकोलिन नहीं फायरिंग होगा, तो ये वाले सेंटर जो है ये क्या होगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव यानी कि इनहिबिटरी ब्रेक सिस्टम को रोक देना है, ब्रेक नहीं लगाना, फायर होने दो, और ये कार्डियक एक्सेलेरेटर को बढ़ा देना है, वेजोमोटर सेंटर को बढ़ा देना है, क्योंकि ये क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड तेजी से पास होगा, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड तेजी से पास होगा, तो फिर ब्लड जाएगा तो जो डिक्रीज किया हुआ है वो मेंटेन हो जाएगा। तो दोस्तों कहानी ये है कि ब्लड सर्कुलेशन और BLOOD PRESSURE वो BRAIN से कंट्रोल होता है, और BRAIN एक सेट पॉइंट पे रखता है BLOOD PRESSURE को, एक सेट पॉइंट पे रखता है BLOOD PRESSURE को। याद रखिएगा BLOOD PRESSURE का सेट पॉइंट जो है वो BRAIN के जरिए जो है रखा जाता है, ये इसका सेट पॉइंट है, वो BRAIN ही जो है कंट्रोल करता है वो यहाँ के सिस्टम को। अगर BLOOD PRESSURE हाई है दोस्तों तो ये जो ब्रेक वाले को एक्टिवेट करेगा, एक्सेलेरेटर जो बढ़ाता है उसको ब्रेक लगाएगा, ब्रेक लगाएगा उस पर। लेकिन BLOOD PRESSURE अगर डिक्रीज करता है, डिक्रीज करता है तो यहाँ पे ब्रेक लगाएगा, इसको एक्टिवेट करेगा, इसको एक्टिवेट करेगा, तब जाकर BLOOD PRESSURE जो है हाई होगा।
यार मतलब क्या सिस्टम बना हुआ है आपके, मतलब BRAIN ही जो है इसको कंट्रोल कर रहा है, BRAIN के ज़रिए सारा सिस्टम है, और वो कहीं पे जो एक्टिवेटर है उसको एक्टिवेट करेगा, जो इनहिबिटर उसको इनहिबिट करेगा। तो इस तरह से BLOOD PRESSURE अगर बढ़ता है, BARORECEPTOR जो है एक्टिवेट होता है, और इस BARORECEPTOR के ज़रिए ये काम होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हाई BLOOD PRESSURE है, हाई BLOOD PRESSURE है, अब देखिए हाई BLOOD PRESSURE है तो एफरेंट, एफरेंट क्या है दोस्तों? एफरेंट होता है आपका सेंसरी न्यूरॉन, वो बढ़ना चाहिए। पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम बढ़ना चाहिए। क्यों बढ़ना चाहिए? क्योंकि एसिटाइलकोलिन सीक्रेट करेगा, एसिटाइलकोलिन एसए नोड को इनहिबिट कर देता है, ठीक है। तो जब दोनों सिस्टम हो जाता है उसके बाद होना क्या चाहिए, जब ये वाला सिस्टम पैरासिम्पैथेटिक एक्टिवेट होगा तो आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम वो डिक्रीज करेगा। जब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम डिक्रीज करेगा तो हार्ट रेट जो है वो डिक्रीज करेगा और कार्डियक आउटपुट जो है डिक्रीज करेगा। लेकिन अगर BLOOD PRESSURE लो है, BLOOD PRESSURE लो है तो एफरेंट जो है वो क्या करेगा, वो डिक्रीज होना चाहिए ताकि मैसेज नहीं जाए कि बढ़ा हुआ है घटने वाला, तो डिक्रीज होना चाहिए। पैरासिम्पैथेटिक वो डिक्रीज होना चाहिए क्योंकि एसिटाइलकोलिन सिक्रीट कर रहा है, और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से फायरिंग एक्टिवेट होना चाहिए क्योंकि एपिनेफ्रिन रिलीज होगा, अगर बढ़ेगा तो एपिनेफ्रिन बढ़ाता है BLOOD PRESSURE को, और हार्ट रेट बढ़ जाएगा और कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा और वेंट्रिकुलर जो है सिस्टोल बढ़ जाएगा, तो इसलिए कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा। तो BLOOD PRESSURE डिक्रीज किया तो ये वाले मैकेनिज्म से BLOOD PRESSURE हाई हो जाएगा, और BLOOD PRESSURE हाई होगा तो ये मैकेनिज्म से BLOOD PRESSURE डिक्रीज कर जाता है। क्या बेहतरीन है ये है। एक पॉइंट और मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे, आपको एक पॉइंट और बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। BLOOD PRESSURE की जो मेडिसिन वगैरह आती है, दवा आती है, वो ये ऐसे नोड पे काम करता है। सपोज करिए ऐसे नोड, ये वाले जो, ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको मैं बनाता हूँ आपका वो वाला, आपको पता है ऐसे नोड, ये SA node, SA node, SA node, SA node से फिर AV node, AV node, AV node से आपका एसए नोड, एवी नोड, फिर बंडल ऑफ his, और फिर जो है आपका परकिंजे फाइबर, परकिंजे फाइबर। यहाँ से इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होता है यहाँ से। दोस्तों एसए नोड को अगर कोई भी एसए नोड को एक्टिवेट करता है ताकि ब्लड, ब्लड जो है ज़्यादा तेज़ी से सर्कुलेट करे, उसको बोलते हैं पॉजिटिव, पॉजिटिव क्रोमोट्रॉपिक, क्रोनोट्रॉपिक, क्रोनोट्रॉपिक। वो आप ड्रग दे दीजिए पॉजिटिव क्रोमोट्रॉपिक, ठीक है। और अगर एवी नोड को एक्टिवेट करते हैं तो पॉजिटिव बैथमो positive dromotropic, drum positive dromotropic. अब बंडल ऑफ हिस को पॉजिटिव बैथमोट्रॉपिक, बैथमोट्रॉपिक, और उसके बाद वेंट्रिकल का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक, आइनोट्रॉपिक। कहने का मतलब ये है कि अगर आपको BLOOD PRESSURE लो हो रहा है तो अब दवा वो देंगे मेडिसिन जो ऐसे नोड को एक्टिवेट करे। अगर वो मेडिसिन जो ऐसे नोड को एक्टिवेट करती है उसको पॉजिटिव बोलेंगे, वो पॉजिटिव साइड है, पॉजिटिव क्रोमोट्रॉपिक, ठीक है। अगर दोस्तों ये जो एरिया है, ये एरिया, और अगर एवी नोड को एक्टिवेट करता है तो ड्रोमोट्रॉपिक वो पॉजिटिव है, और अगर ये बंडल ऑफ हिस सिस्टम को एक्टिवेट करता है तो बैथमोट्रॉपिक, और ये वेंट्रिकल को अगर एक्टिवेट करता है तो आइनोट्रॉपिक, आइनोट्रॉपिक। तो क्रोमोट्रॉपिक, बैथमोट्रॉपिक, ड्रोमोट्रॉपिक, बैथमोट्रॉपिक और आइनोट्रॉपिक। तो ये ड्रग जो होता है ना, ये अगर बढ़ाता है, अगर आपका BLOOD PRESSURE को बढ़ाना है तो पॉजिटिव देंगे ताकि जो है वो बढ़ाए, और अगर BLOOD PRESSURE को डिक्रीज करना तो नेगेटिव टाइप की मेडिसिन देंगे, या तो ऐसे नोड पे करना तो नेगेटिव क्रोमोट्रॉपिक, और एवी नोड पे करना तो नेगेटिव ड्रोमोट्रॉपिक और negative bathmotropic bundle of His पे, और उसके बाद लोअर पार्ट जो होता है आपका उसमें आइनोट्रॉपिक ताकि कॉन्ट्रैक्शन कम हो, तो नेगेटिव आइनोट्रॉपिक। नेगेटिव का मतलब घटाए, पॉजिटिव मतलब बढ़ाए। तो ये है दोस्तों आपका ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम कैसे हार्ट बीट को कंट्रोल करता है, ये आप मतलब ये सिस्टम था। तो दोस्तों हमने सारा सिस्टम मोर और लेस पढ़ लिया कि कैसे इन सिस्टम को कंट्रोल करता है, हार्ट बीट के ज़रिए कैसे कंट्रोल होता है, और किस तरह से ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम से काम होता है दोस्तों। और जाते जाते जो है मुझे एक शेर याद आ गया, मुश्किल नहीं है दुनिया में कुछ भी, तू ज़रा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेगा हकीकत में, तुम ज़रा कोशिश तो कर, आंधियाँ सदा चलती है, मुश्किलें सदा आती हैं, मिलेगी मंजिल तेरी, तू ज़रा कोशिश तो कर। दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा आप लोग। Thank you very much.